बिसमिल्ला इरह्मान इरहीम, अस्सलाम उलेकुम, मैं हूँ असद और आप देख रहे हैं असद अलेक्ट्रिकल आज हम बात करने जा रहे हैं ECM की इंस्टॉलेशन और प्रोग्रामिंग के उपर तो डिटेल में जाने से पहले, सबसे पहले हम यह समझ लें के जब भी हम कोई new ECM इंस्टॉल करने जा रहे हैं किसी इंजन पर, electronic टाइप इंजन पर तो उसके लिए हमें उसका software और communication adapter लाजमी चाहिए तो यह एक set आता है complete, अब आपका जो manufacturer है, अगर वो perkins है तो उसका software EST होगा अगर वो caterpillar है तो ET होगा, इसी तरह commence या कोई और सी प्रोड़क हो सकती है, तो उसके साथ आने वाले computer इसमें software इंस्टॉल है और यह भी make sure करना है कि वो expire ना हो क्यूंकि उसकी expiry होती है, उसका license होता है और इसके साथ साथ उसका एक communication adapter आता है, जो के communicate करते है हमारे ECM और computer के साथ और इसके साथ communication adapter की cable आती है, तो यह चीज़े आपके पास होनी ज़रूरी है, अगर आप एक नया ECM engine में install करने जा रहे है अब हम बात करते हैं, सबसे पहले ECM आपने install कर दिया, अब उसके लिए क्या क्या चीज़ चाहिए होती है, हम step by step इसको cover करेंगे तो सबसे पहले नमबर पे जो चीज़े वो flash file के लाती है, अब यह flash file आपको उस condition में चाहिए होगी जब आपका ECM बिल्कुल empty आया है पीछे से company से अच्छा, इसमें conditions होती है, कुछ ECM ज़र वो already flash file उसमें install हुई ही होती है, तो उसमें हमें flash file डालने की ज़रुरत नहीं है अगर आपका ECM बिल्कुल empty है, तो जब भी आप ECM को install करके अपना software उसके साथ connect करेंगे, तो वहाँ पर लिखावा आजएगा कि flash file required तो अगर flash file required लिखावा आगया, तो फिर आपको लाजमी वो flash file आपके पास होनी चाहिए, या तो फिर आप ECM लेने से पहले उस company को ये कहेंगे कि हमें ऐसा ECM चाहिए जो already flash file जिसमें delivery हो, अचा flash file basically कोई specific नहीं होती किसी engine के लिए बलके वो एक default values उसमें होती है बस उसमें यह होता है कि आप उसके जरीए से communicate करवा सकते हैं अपने computer को और उसमें parameters change कर सकते हैं नेकिन अगर flash file delivery नहीं आई है तो फिर आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं तो सबसे पहला जो step है इसका वो आपके पास flash file होना जरूरी है उस ECM की जो भी आप new ECM install करने जा रहें अगर आप ECM किसी चलते वे engine में से निकाल कर दूसे engine में लगा रहें तो फिर उसमें तो किसी procedure की जरूरत ही नहीं है आप ECM खोलेंगे और उसकी जगह दूसरे लगा के उसके connector fit tight कर देंगे तो उसमें किसी चीज की जरूरत नहीं है अगर आप किसी same engine से उतार कर replacement कर रहें अगर आप new ECM install कर रहें तो आपको new ECM के लिए flash file जरूरी चाहिए होती है वो flash file आप उसमें install कर देंगे उसके बाद आपके पास जो आपका software वो connect हो जाएगा ECM के साथ तो दूसे नंबर पर हम चलते हैं दूसे नंबर पर हमें configuration करनी होती है मसलें flash file उसमें delivery आई है या आपने इसको install कर दिया है उसके बाद आप उसकी हमें configuration में जाना है ECM की configuration होती है अब जो भी software आप use कर रहे हैं EST या ET या कोई और सा तो उसको use करने का तरीका आपको आना चाहिए तो आप उसकी जब configuration में जाएंगे तो उसमें दो तरह के option हम आए सामने होते है एक तो यह होता है कि हम one by one सारी चीजों को अपनी requirement के साब से change कर लें अब उसके लिए आपको पिछली जो values होती है पुराने ECM की वो चाहिए होती है अगर वो नहीं है तो फिर उसी type का same model का दूसरा engine आप उसके ECM पे जाके software connect करेंगे उसकी copy configuration को copy करेंगे और फिर यहां लाकर इस software के जरीए उसमें paste कर देंगे तो इसमें copy paste का भी option होता है तो configuration अगर आपने copy कर लिए यह पुराने ECM की copy हुई भी थी तो आपने new ECM में उसको paste कर देना है तो इस तरह यह engine जो इसकी configuration ECM की उसी engine के हिसाब से हो जाएगी अगर आपके पास वो चीजे note हुई है तो आप उसको one by one उसकी configuration में जाके manually भी change कर सकते हैं उसके parameters तो configuration सबसे लाजमी चीज है अब configuration के बाद तीसरा step आता है हमारा injector की trim file का इसको हम injector trim file या injector trim code भी कहते है अच्छा जो injectors हमारे engine में use हुए में चुके हम electronic engine की बात कर रहे हैं जिसमे ECM होता है तो वहाँ पर हमाई जो electronic injectors होंगे EUI होंगे तो उनके उपर एक numbering होती है हर injector के उपर कुछ में 4 digits कुछ में 6 digits ऐसे दियावा होता है उनोंने तो वो सारे codes हम यहाँ पर injector की calibration में जाके वो trim code इसमें डाल देंगे इसका दूसरा procedure यह होता है कि आपके पास जो भी नए injectors आएं उसकी CD's उसके साथ दी जाती है तो उन CD's में वो सारी files होती है trim files अगर आपका 16 cylinder का engine है या 12 cylinder है जो भी है उसके साथ से जितने भी injector आएं हर injector के box में एक CD दी जाती है या एक common CD होगी जिसमें सारी files होंगी line से तो आपको serial number या उस trim file के code के साथ से injector की calibration में जाकर injectors को calibrate करना होगा तीसरी चीज़ी हो गई चौती चीज़ी होती है कि जितने भी engine के sensors है उनको हमें calibrate करना होता है अच्छा sensors तो already calibrate हुए मैं मसला हमें एक engine पर ECM change कर रहे है तो उसके sensor तो पहले से calibrate हुए मैं लेकिन जब भी हम नए ECM लगाएंगे तो वो दुबारा से calibration required आ जाती है अक्सर में तो इसलिए हमें sensor calibration में जाके इसको calibrate करना होता है तो automatically अगर कोई sensor defective होगा तो वो हमाई सामने आ जागा अगर सारे सही होंगे तो लिखावा आ जागा के सारे okay है अच्छा sensors में भी pressure sensors की normally calibration की जाती है यह depend करता है हमारे model के उपर हमारे manufacturer के उपर कि हमाँ पर कौन-कौन से sensors को हम calibrate कर calibration भी हो सकता है कि हर इंजन में required ना हो लेकिन अगर हम बात करें caterpillar 3500 series की तो उसमें यह होता है कि जब भी हम पुराना ECM खोल कर नए ECM उसमें install करते हैं तो engine timing calibration उसमें required होती है चाहे वो engine की already calibration हुई भी हो लेकिन नए ECM को अपने हिसाफ से calibration चाहिए होती है तो इसका एक पुरा procedure होता है उस पे हम अलग से वीडियो बनाएंगे इंशाल्ला ECM में उसका connector दिया होता है उसके जरीए से हम उस sensor को connect करकर और flywheel के करीब उसकी एक location होती है वहाँ पर tight करके फिर उसका procedure हो पूरा engine start करना होता है तो वो calibrate हो जाते है engine timing calibration तो यह flywheel के जरीए जहां पर MPW होता है उसके करीब में इसकी एक location होती है वहाँ पर हमें वह tool इंस्टॉल करना उता है इसका पूरा एक टूल होता है, केविल होती है, पूरा सैट होता है, तो टाइमिंग कैलिबरेशन एक अलग प्रोसीजर है, इस पे हमें अलग से वीडियो बनाने की ज़रूरत है, हो सकता है कि हर इंजन में या हर ECM में यह रिक्वार्मेंट ना होती हो, लेकिन कैटरपिलर के 3500 सिरीज के इंजन में, जब भी आप नए ECM इस्टोल करेंगे, तो आपको टाइमिंग कैलिबरेशन करनी पड़ेगी, यह टाइमिंग कैलिबरेशन कहलाती है, इंजन की अलग होती है, और इंजन की अलग होती है, तो यह वो ज़रूरी चीज़े हैं, जो किसी भी इंजन म नए ICM इस्टॉल करते वक हमें करनी होती है तो सारी प्रोग्रामिंग होने के बाद हम इंजन को चला के वेरिफिकेशन के लिए उसके इंजेक्टर का करना होता है वन बाई वन तो इसके लिए उनकी एक रिक्वाइट टमप्रेचर होता है कि मसलन टमप्रेचर जो है वह 70 से कम ना हो इसी तरह जो उसके आर्पीम है वह 1500 या 1200 जो भी उनकी रिक्वारमेंट है उसके हिसाब से हमें इंजन को उस पोजिशन पर लाकर फिर इंजेक प्रेशर के एट्मोस्फेरिक प्रेशर वाटर टमप्रेचर और जितने भी बूस्पेशर वगएरा वह सारे उस पर सही आ रहे हैं या नहीं तो बाद इंजन में फिल्टर के इन और पर सेंसर लगे होते हैं तो से हमें डिफरेंशल प्रेशर भी पता चल रहोता है कि कितना प्रेशर इन हो रहा है कितना आउट हो रहा है कितनी रिस्ट्रिक्शन है फिल्टर में यह सारी जीज़े हम प्रेशर से देखते हैं तो अगर हमाई सेंसर कैलिब्रेट हुए बहुंगे तो हमाई रीडिंग बिल्कुल होके आएंगी तो यह च्छे स्टेब हमने आज की वी से गुजरना होता है तो इस तरह हम किसी भी ECM को किसी भी अलेक्ट्रोनिक टाइप इंजन में इस्टॉल कर सकते हैं जैसा कि हमने दो सॉफ्ट्वियर्स के नाम बता दी है इस टी जो के परकिंस या एफजी विलसंग वागरा में उसके जाता है इसी तरह दूसरे जो भी मै आले से आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं इंशाला नेक्स वीडियो में नए टॉपिक के साथ आएंगे नेक्स वीडियो तक के लिए जाज़त दीजिए अल्लाहाफिस